बिस्मिल्ला रह्माल रहीम, असलाम अलेकुम, I hope you all are fine at your homes, so let's start our today's mathematics topic. Previously we have learned about fewer and more, what is fewer? वो चीज जो कम होती है उसको fewer बोलते हैं और वो चीज जो ज्यादा होती है उसको more बोलते हैं. जैसा के ये वाली picture में अगर हम count करें तो 1, 2, 3, 4, ये 4 pencils हैं और ये 1, 2, 3, तो ये कम वाली जो हैं ये fewer हैं जो ज्यादा हैं वो more हैं, कम वाली fewer हैं और जो ज्यादा हैं वो more हैं. अब हमें book वालों ने कहा है, tick the set with fewer things. एक ही जैसी pictures के two sets दिये गए हैं, हमें उन में से कम वाली fewer वाली जो picture हैं उसको tick करना है. यहाँ पर आप देखें ये वाले flower कम हैं 1, 2, 3 और इधर है 6 flowers तो हम इसको tick करेंगे. इसी तरह हम इस page पर सारी fewer things को tick करके अगले page पर जाएंगे. नेक्स page पर fewer और more के concept में से more things को tick करने का कहा गया है. इसी तरह एक ही जैसी things की two pictures दी गई हैं, एक में fewer हैं और एक में more हैं. आप देख सकते हैं कि पहली वाली जो picture है उसमें four cups हैं और दूसी वाली picture जो है उसमें three cups हैं. तो four cups जो होते हैं वो more होते हैं और three वाले होते हैं वो कम होते हैं. इसलिए हम more वाली picture को tick करेंगे. इसी तरह candles आप देखें. इधर three candles हैं और इधर one, two, three, four, five, six candles हैं. तो six candles are more than three candles and three candles candles are fewer than six candles six candles more है इसलिए हम six को tick करेंगे अब आप next page next page पर पहली वाली जो picture है उसमें for each set which fish has more sports circle it हमें pictures दी गही है fish की उसमें four four fish है हर picture में उन्होंने हमसे कहा है कि आपने ऐसी फिश को circle करना है जिसके force ज्यादा हो यहनिकर यह जो round round इसके नजर आ रहे हैं तो हम इसको circle करेंगे नीचे उन्हों पिक्चर के साथ हमें fewer spots वाली fish को circle करने का कहा है हम उस picture को उस fish को circle करेंगे जिसके उपर सबसे fewer या सबसे कम spots होंगे इधर जो है वो इस वाली के उपर सबसे कम spots है और इधर इस वाली के उपर सबसे कम spots है नीचे two pictures दी गई है एक picture में जो fish है वो अपने मूँ में से bubbles निकाल रही है, दूसरी वाली में उन्होंने हमें कहा है, draw more bubbles of blue fish than the orange fish, अब blue वाली fish के bubbles कितने हैं, one, two, three, four, five, इसके five bubbles हैं, तो इधर हमें इससे ज्यादा draw करने होंगे, one, two, three, four, five, six, seven, and eight, इस तरह से आफ round round bubbles draw करेंगे, पेज नमर four पर आप pictures को देखें, look at the pairs of set in each box, count and write in the boxes, color, few, blue, and more, red, हमने count करने हैं मेले objects को, इधर one, two हैं, और उधर हम यहाँ पर two लिखेंगे, और इधर जो हैं वो one, two, three, four हैं, तो हम इस box में four लिखेंगे, अब जो चीज़ें fewer हैं, उनको हम blue color करेंगे, और जो more हैं, उनको red color करेंगे, इस तरीके से आपने इनको सारों को color कर लेना है, और इनके numbers count करके लिख लेने हैं, I hope you understood very clearly, take care, Allah Hafiz